नमस्कार। बीएससी पार्ट फर्स्ट के physical Chemistry के चैप्टर Gaseous State के लेक्चर टू में आज हम ideal gas equation, value of gas constant R और kinetic molecular theory of gases की स्टडी करेंगे। इसमें सबसे पहले लें हम Ideal Gas Equation, आदर्श गैस समीकरण। पिछले लेक्चर्स में हमने बॉयल नियम पढ़ा था। बॉयल नियम है हमारा V proportional to one by P, Charles Gay-Lussac law V proportional to T और Avogadro law V proportional to N। इन तीनों नियमों को अगर हम मिलाते हैं तो हमें एक इक्वेशन मिलती है P V proportional to N T। अगर हम प्रोपोर्शनल का साइन हटाते हैं तो एक प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट लगाते हैं आर, तो इक्वेशन हमें मिलेगी P V equal to N R T। यह आदर्श गैस समीकरण है, यह Ideal Gas Equation है। इसे हम आदर्श गैसों की अवस्था समीकरण भी कहते हैं, अर्थात equation of state for ideal gases. इस इक्वेशन में P pressure है, V volume है, T temperature है, N number of moles हैं और R gas constant है। जितने भी आइडियल गैसेस हैं वो इस आदर्श गैस समीकरण को फॉलो करती हैं, लेकिन वास्तव में कोई भी गैस आदर्श गैस नहीं होती। अब हम गैस कांस्टेंट आर के डायमेंशन और यूनिट्स देखें। अभी हमने Ideal Gas Equation के लिए इक्वेशन देखी PV equal to N R T, या हम आर यानी कि गैस कांस्टेंट आर निकालें तो क्या होगा, R equal to P V upon N T। और यहाँ P दाब है, V आयतन है, N moles की संख्या है और T ताप है। अब दाब हम जानते हैं, दाब होता है हमारा फोर्स अपॉन एरिया, यानी बल अपॉन क्षेत्रफल। बल और क्षेत्रफल को हम किससे व्यक्त करें, लंबाई इंटू लंबाई, अर्थात लंबाई स्क्वायर, यानी लंबाई इंटू चौड़ाई हमारा क्षेत्रफल होता है। तो दाब इक्वल टू हमारा क्या हो गया, बल अपॉन लंबाई स्क्वायर। और आयतन जो है वो हमारे होता है लंबाई इंटू चौड़ाई इंटू ऊंचाई, अर्थात एल क्यूब, यहाँ सॉरी थ्री आएगा, एल क्यूब। अब हम दाब और आयतन इनकी वैल्यू इस इक्वेशन में रखें <clears throat> तो आर इक्वल टू हमारा होगा बल अपॉन लंबाई स्क्वायर इंटू लंबाई cube upon mole into kelvin, यानी दाब की जगह हमने रखा बल अपॉन लंबाई स्क्वायर, आयतन की जगह लंबाई क्यूब, मोल इंटू ताप की जगह केल्विन। लंबाई स्क्वायर से हमारा ये कैंसिल हुआ तो बचा केवल लंबाई। तो बल, अब हमारी इक्वेशन क्या होगी, बल इंटू लंबाई अपॉन मोल इंटू केल्विन। बल इंटू लंबाई हमारा होता है कार्य, वर्क। तो आर इक्वल टू हमारा हो गया बल इंटू लंबाई अपॉन मोल इंटू केल्विन। तो बल इंटू लंबाई की जगह हमने रखा कार्य, वर्क। तो आर का जो हमें बीमा, आर की हमें जो यूनिट मिलती है वो क्या होगी, आर इक्वल टू वर्क या energy mole inverse kelvin inverse. अब वर्क <clears throat> जो कि हमारा क्या, फोर्स इंटू लेंथ, तो और फोर्स की बीमा होगी M one L one T minus two और एल की बीमा एल वन, लेंथ की बीमा एल वन। तो कार्य की बीमा हमारी क्या हो गई, कार्य के डायमेंशन हो गई M one L two T minus two. तो यहाँ हम वर्क की डायमेंशन रखें तो आर की डायमेंशन हमें मिल जाएगी, आर इक्वल टू हमारा होगा M one L two T minus two kelvin inverse mole inverse. तो ये हमारी गैस कांस्टेंट आर की बीमा होगी। अब हम विभिन्न इकाइयों में आर का मान देखें, value of R in various unit. इसमें सबसे पहले हम लें आर का मान लीटर एटमॉस्फेयर में, the value of R in litre atmosphere. हम जानते हैं आर इक्वल टू हमारा होता है P V upon N T. Litre atmosphere में प्रेशर, वायुमंडलीय दाब क्या है, एक वायुमंडलीय दाब वन ए टी एम, प्रेशर जो है वन ए टी एम है, एक वायुमंडलीय दाब है। आयतन 22.4 लीटर होता है, टेम्परेचर दो सौ तिहत्तर पॉइंट वन फाइव केल्विन और मोल्स की संख्या वन मोल। तो ये पी वी एन और टी की वैल्यू हम इक्वेशन में रखें तो हमें मिलेगा R equal to point zero eight two one, यानी इस इक्वेशन पी वी एन और टी की वैल्यू इस इक्वेशन में रखने पर सॉल्व करें तो हम आर का मान होगा हमारा zero point zero eight two one. अब हम इसकी यूनिट देखें तो यूनिट क्या होगी, लीट-, litre atmosphere mole inverse kelvin inverse, यानी litre atmosphere mole inverse kelvin inverse. तो यह है लीटर एटमॉस्फेयर में आर की वैल्यू हो गई, अर्थात R equal to point zero eight two one litre atmosphere kelvin inverse mole inverse. अब आर की वैल्यू हम एस आई में लें, the value of R in S I, S I unit में एक मोल का आयतन जो है वो होगा हमारा 24.789 लीटर।
और प्रेशर को हम वन बार से डिनोट करते हैं, यानी प्रेशर जो होगा वो वन बार होगा और जो टेम्परेचर होगा वो हमारा 25 डिग्री सेंटीग्रेड होगा, अर्थात अगर केल्विन में लें हम तो टेम्परेचर 298.15 केल्विन होगा। तो P, V, N और T की वैल्यू हम इस इक्वेशन में रखें तो R equal to होगा one bar into twenty four point seven eight nine litre upon one mole into two ninety eight point one five kelvin. इस इक्वेशन को हम सॉल्व करेंगे तो हमें आर की वैल्यू मिलेगी। तो आर की वैल्यू हमारी क्या आएगी, R equal to zero point G, R equal to zero point zero eight three one four bar litre mole inverse kelvin inverse. तो ये हमारी आर की वैल्यू किसमें होगी, एसआई में। नेक्स्ट ले हम आर का मान सीजीएस में, the value of R in CGS. CGS में आर की वैल्यू हम निकालते हैं तो सीजीएस में प्रेशर जो होगा P equal to H D G होगा। तो प्रेशर एच जो है हमारा 76 सेंटीमीटर है, जो पारे का तल, पारे का तल जो है कैपिलरी में जितनी ऊंचाई पर चढ़ता है वो एच होगा, जो कि 76 सेंटीमीटर होगा। डी पारे की डेंसिटी जो कि thirty, thirteen point six gram पर सीसी है। जी गुरुत्वाकर्षण बल है जो कि ninety nine eight one centimetre per second square है। वी इन तीनों का मान हम इसमें रखते हैं, P equal to H D G में रखते हैं, तो हमें जो इन तीनों का मान हम इसमें रखते हैं और V जो है हमारा आयतन जो है वो है बाईस, बाईस हज़ार चार सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। टी टेम्परेचर है जो कि two seventy three point one five kelvin है और एन वन मोल है। तो ये P, V, T और एन की मान हम इस इक्वेशन में रखकर सॉल्व करते हैं तो हमें आर का मान मिलता है R equal to eight point three one four into ten to the power seven dyne centimetre mole inverse kelvin inverse. अब डाइन इंटू सेंटीमीटर हमारा होता है अर्ग, तो यहाँ डाइन इंटू सेंटीमीटर की जगह हम अर्ग रख देंगे तो हमारी अर्ग में वैल्यू क्या आ जाएगी, R equal to eight point three one four into ten to the power seven erg mole inverse kelvin inverse. अब हम आर की वैल्यू जूल में निकालें तो जूल जो है यानी हम एसआई में ऊर्जा को जूल में व्यक्त करते हैं, अर्ग की जगह हम जूल में व्यक्त करते हैं और एक जूल इक्वल टू होता है हमारा ten to the power seven erg. अभी हमने इस इक्वेशन से देखा कि आर की वैल्यू हमारी अर्ग में क्या आती है, eight point three one four into ten to the power seven erg mole inverse kelvin inverse, और ten to the power seven erg होता है जूल। तो अब जूल में आर की वैल्यू क्या होगी, R equal to eight point three one four joule mole inverse kelvin inverse. तो ये आर की वैल्यू जूल में होगी।
नेक्स्ट लें हम आर की वैल्यू कैलोरीज में। अभी हमने जूल में आर की वैल्यू देखी थी, आर इक्वल टू हमारा होता है eight point three one four joule mole inverse kelvin inverse, और एक कैलोरी होता है हमारा वन, एक कैलोरी होता है फोर पॉइंट वन एट जूल। तो हम 8.314 में 4.18 का भाग दे देंगे तो हमें आर की वैल्यू कैलोरीज में मिलेगी, जो कि क्या होगी R equal to one point nine nine या approximately two calorie mole inverse kelvin inverse. अब हम आर का मान पास्कल मीटर या न्यूटन मीटर में लें। हमने अभी देखा आर इक्वल टू हमारा था P V upon N T, और पी जो है हमारा एक सौ एक तीन सौ पच्चीस पास्कल होता है, one zero one three two five pascal. V हमारा है बाईस पॉइंट चार into ten to the power minus three metre cube, N one mole, और टेम्परेचर जो है two seventy three point one five kelvin. इन सब की वैल्यू हम इस इक्वेशन में रखते हैं और सॉल्व करते हैं तो हमें आर की वैल्यू मिलेगी R equal to eight point three one four pascal metre cube mole inverse kelvin inverse. अब पास्कल इक्वल टू होता है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, तो पास्कल की जगह हम न्यूटन पर मीटर स्क्वायर रखें तो यह हमने न्यूटन पर मीटर स्क्वायर रखा तो हमें न्यूटन मीटर में क्या वैल्यू मिलेगी, R equal to eight point three one four newton metre mole inverse kelvin inverse. तो ये हमारी आर की वैल्यू पास्कल में और न्यूटन मीटर में थी। तो इस तरह से हम विभिन्न यूनिट में आर की वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं। अब हम लें आदर्श गैस समीकरण की सीमाएँ। जो Ideal Gas Equation है वो P V equal to N R T है, ठीक है। ये आदर्श गैस, आदर्श गैसें जो सभी ताप और दाब पर आदर्श गैस समीकरण का पालन करती हैं, परंतु कोई भी गैस आदर्श गैस नहीं है। अगर हम इनकी सीमा देखें कि क्यों नहीं है, किस सीमा तक ही है, तो अगर हमने देखा बायल नियम से, बायल नियम हमारा कहता है P proportional to one by V, अर्थात दाब बढ़ाने पर आयतन घटता है। अब हम दाब बढ़ाते जाएँगे तो आयतन घटता जाएगा, दाब बढ़ाते जाएँगे आयतन घटता जाएगा। एक ऐसी स्थिति आनी चाहिए जब इतना हम दाब बढ़ा दें कि आयतन जीरो हो जाए, परंतु वास्तव में ऐसा पॉसिबल नहीं है ना, आयतन को हम जीरो नहीं कर सकते। तो इसका मतलब है कि यह आदर्श व्यवहार से विचलित हो जाएगा, यानी जो गैस है वो आदर्श व्यवहार से विचलन दर्शाएगी। अब हम चार्ल्स नियम से देखें, चार्ल्स नियम हमारा कहता है वी प्रोपोर्शनल टू टी, अर्थात ताप बढ़ाने पर आयतन बढ़ेगा या ताप कम करेंगे तो आयतन कम होगा। हम ताप घटाते जाएँगे तो आयतन भी घटता जाएगा। एक स्थिति ऐसी आ जाए कि जब हम इतना ताप कम कर दें कि आयतन घटकर जीरो हो जाए, तो वो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि आयतन कभी भी शून्य नहीं होगा।
तो आयतन को शून्य करना संभव नहीं है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो गैस का व्यवहार है वो आदर्श व्यवहार से विचलन दर्शाता है। तो यह आदर्श गैस समीकरण की सीमाएँ थी। अब हम लें गैस का अणुगति सिद्धांत, kinetic molecular theory of gases. गैसों के अणुगति सिद्धांत को समझाने के लिए कुछ अभिग्रहिति दी गई थी। इन अभिग्रहितियों को ही हम गैसों का अणुगति सिद्धांत या kinetic molecular theory of gases कहते हैं। ये प्रमुख अभिग्रहिति यानी इंपॉर्टेंट पोस्टुलेट्स क्या हैं? सबसे पहला पोस्टुलेट्स है कि प्रत्येक गैस जो है सूक्ष्म कणों से मिलकर बनी है, यानी जो गैस है वो माइन्यूट पार्टिकल से बनी है और इन माइन्यूट पार्टिकल को मॉलिक्यूल्स कहते हैं। जो गैस के मॉलिक्यूल्स हैं वो सूक्ष्म, ठोस और गोलाकार हैं, यानी गैस के जो मॉलिक्यूल्स हैं स्फेरिकल, सॉलिड और माइन्यूट हैं। जैसे हम देखें तो गैस के जो अणु है वो बिल्कुल डॉट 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 की तरह प्रदर्शित करें तो एक डॉट जो है वो अणु को व्यक्त करता है, जो कि ठोस है, सूक्ष्म और गोलाकार है। थर्ड पोस्टुलेट्स लें हम, किसी गैस, किसी एक गैस के सभी अणु समान होते हैं, यानी हम ये गैस ए ले रहे हैं तो इस गैस के सभी अणु समान हैं, इसी तरह से गैस बी है इसके सभी अणु समान हैं, लेकिन इन दोनों गैस के अणु एक दूसरे से भिन्न हैं, यानी गैस के सभी, एक ही गैस के सभी अणु समान होते हैं परंतु वह अन्य गैस के अणु से भिन्न होते हैं। नेक्स्ट पोस्टुलेट्स लें, गैस के अणु लगातार सभी दिशाओं में सीधी रेखा में गति करते हैं, यानी गैस के अणु किसी भी दिशा में, यानी इधर इधर या इधर इधर किसी भी दिशा में गति कर सकते हैं और सीधी रेखा में गति करते हैं। नेक्स्ट पोस्टुलेट लें, गैस के अणु दूसरे अणु से अथवा पात्र की दीवार से टक्कर करके अपनी दिशा बदलते हैं। इस गति को हम, ये जो है जिगजैग या टेढ़ी मेढ़ी गति होती है, इसे हम ब्राउनियन मोशन कहते हैं। यानी गैस के अणु जो है, जैसे गैस का अणु है ये दूसरे अणु से टक्कर करके अपनी दिशा बदल लेगा, फिर ये फिर टक्कर करेगा, फिर अपनी दिशा बदल लेगा, तो दूसरे अणु से टक्कर करके अपनी दिशा बदल के बदल सकते हैं। या पात्र की दीवार से भी टक्कर कर ली जैसे, तो अपनी दिशा बदल ली, फिर वो दूसरे अणु से टक्कर की अपनी दिशा बदल लेता। तो इस तरह से एक टेढ़ी मेढ़ी या जिगजैग मोशन करते हैं, टक्कर के कारण जिगजैग या टेढ़ी मेढ़ी मोशन करते हैं, इसे ब्राउनियन मोशन कहते हैं। गैस के अणु पात्र की दीवार से टकराते हैं तो पात्र की दीवारों पर एक बल अनुभव करती है, यानी ये गैस, मान लो ये एक कंटेनर है, गैस के अणु जैसे ही इस पात्र की दीवार से टकराएँगे तो पात्र की दीवार जो कंटेनर की वॉल है वो एक फोर्स इन जो अनुभव करती है, यानी एक फोर्स लगता है। इस फोर्स को हम, अगर ये फोर्स इकाई आयतन पर यानी यूनिट वॉल्यूम पर लग रहा है तो यह हमारा गैस का दाब यानी गैस का प्रेशर कहलाता है।
अब गैस के अणु जो हैं जो टक्कर करते हैं वह पूर्ण प्रत्यास्थ होती है, यानी गैस के अणु पूर्ण प्रत्यास्थ टक्कर करते हैं, यानी टक्कर से पूर्व जैसे गैस के अणु दीवार से टकराए तो जिस गति से टकराते हैं उसी गति से वापस लौट जाते हैं, यानी ऊर्जा टक्कर से पूर्व और टक्कर के पश्चात ऊर्जा संरक्षित रहती है, यानी टक्कर से पूर्व जो ऊर्जा होगी टक्कर के बाद भी अणु की वही ऊर्जा होगी। तो यह जो टक्कर होगी वह पूर्ण प्रत्यास्थ होगी, अर्थात गैस के अणु जो है पूर्ण प्रत्यास्थ टक्कर करते हैं, इनकी टक्कर के समय ऊर्जा सुरक्षित रहती है। नेक्स्ट पोस्टुलेट है गैस के गैस के अणु का आयतन जो है गैस के कुल आयतन की तुलना में नगण्य होता है। जैसे मान लो ये पूरा एक गैस का पात्र है और इसमें एक गैस के अणु को लें, इस अणु को ले लें, तो इस अणु का जो आयतन है वो पूरे पात्र की तुलना में नगण्य है। तो हम ये कह सकते हैं कि गैस के अणु का जो आयतन होगा वह संपूर्ण गैस के आयतन की तुलना में नगण्य होता है। नेक्स्ट पोस्टुलेट लें, गैस के अणु पर न तो कोई आकर्षण बल लगता है, न ही प्रतिकर्षण बल होता है और न ही गुरुत्वाकर्षण बल लगता है। नेक्स्ट पोस्टुलेट से गैस के अणुओं का वेग व ऊर्जा सम, समान नहीं होती है, यानी एक अणु की अणु का वेग और ऊर्जा अलग होगी तो दूसरे अणु का वेग और ऊर्जा अलग होगी, यानी गैस के अणु का वेग और ऊर्जा समान नहीं होती है। अतः वेग और ऊर्जा को हम औसत वेग या औसत ऊर्जा के रूप में लेते हैं, यानी सभी अणुओं के वेग का हम औसत निकाल लेते हैं तो गैस का औसत वेग कहलाएगा। इसी तरह से सभी अणुओं की ऊर्जा का औसत निकाले तो वह गैस के गैस की औसत ऊर्जा कहलाती है। तो हमेशा वेग और ऊर्जा को हम औसत वेग या औसत ऊर्जा के रूप में लेते हैं। <clears throat> और लास्ट पोस्टुलेट लें, गैस के समस्त अणुओं की औसत गतिज ऊर्जा गैस के परम ताप के समानुपाती होती है, अर्थात के ई प्रोपोर्शनल टू टी, अर्थात जैसे जैसे ताप बढ़ाएंगे गतिज ऊर्जा बढ़ती जाती है। तो ये काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस के पोस्टुलेट्स थे, जिसे हम काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस कहते हैं। Thank you.